जीएम सरसों से शहद उत्पादक किसानों को नुकसान का खतरा नई दिल्ली। जीएम सरसों को पर्यावरणीय परीक्षण के लिए जारी किए जाने पर उठे विवादों के बीच देश में मधुमक्खी पालन उद्योग के महासंघ कफेडरेशन ऑफ भारत के गैर जीएम शहद की भारी निर्यत मांग को भी धक्का लगेगा। उन्होंने कहा, हमारे यहां पहले सूरजमुखी की अच्छी पैदावार होती थी और थोड़ी बहुत मात्रा में ही जीएम सरसों पर प्रधानमंत्री से रोक लगाने की मांग कंफेडरेशन ऑफ एपीकल्चर क्रांति के लिए बेहद खतरनाक इडस्ट्री ने जीएम सरसों को मधु घातक बताते हुए इस बताया एपीकल्चर इंडस्ट्री सीआई ने इस फैसले को मधु क्रांति के लिए बेहद पर रोक लगाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से दखल देने की मांग की है। मधुमक्खी पालन उद्योग संगठन सीआई के अध्यक्ष देवत्रित शर्मा ने पीटीआई भाषा के साथ बातचीत में कहा, हमने प्रधानमंत्री से मांग की है कि वह आनुवांशिक रूप से संशोधित जीएम सरसों की फसलों को अनुमति न देकर प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से सरसों खेती से जुड़े लगभग 20 लाख किसानों और मधुमक्खी पालक किसानों की रोजी रोटी छीनने से बचाएं। शर्मा ने कहा, जीएम सरसों की खेती होने पर मधुमक्खियों के पर परागण से व्रायान उत्पादन बढ़ाने एवं खाद्य तेलों की आत्मनिर्भरता का प्रयास प्रभावित होने के साथ ही मधु क्रांति का लक्ष्य और विदेशों में इसका आयात करना पड़ता था। लेकिन सूरजमुखी बीज के संकर किस्म के आने के बाद आज सूरजमुखी की देश में पैदावार खत्म हो गई और अब सूरजमुखी तेल की जरूरत सिर्फ आयात के जरिए ही पूरी हो पाती है। शर्मा ने कहा कि मधुमक्खी पालन के काम में उत्तर भारत में लगभग 20 लाख किसान प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से जुड़े हुए हैं। इसके अलावा उत्तर भारत के लगभग तीन करोड़ परिवार सरसों खेती से जुड़े हुए हैं। देश के कुल सरसों उत्पादन में अकेले राजस्थान का ही योगदान लगभग 50 प्रतिशत है। उन्होंने कहा, जीएम सरसों का सबसे बड़ा नुकसान खुद सरसों को ही होगा। फिलहाल किसान खेती के बाद अगले साल के लिए बीज बचा लेते हैं, लेकिन जीएम सरसों के बाद ऐसा करना संभव नहीं रहेगा और किसानों को हर बार नए बीज खरीदने होंगे, जिससे उनकी लागत बढ़ेगी।